हाई दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं वन प्लस फोन की सेटिंग खराब हो गई है तो कैसे सही करेंगे तो इसके लिए फोन के सेटिंग्स में जाना है अब उपर सर्च का ओप्सन मिलेगा इस उप्सन पर किलिक करना है और यहाँ पर लिखना है रिसेट इस पेलिंग सही से लिखना तो यहाँ पर रिसेट आल सेटिंग्स या रिसेट नेटवर्क सेटिंग्स का ओप्सन आ जाएगा इन में से किसी भी ओप्सन पर किलिक कर देना है जैसे क्लिक करेंगे यहां पर आ जाएंगे अब यहां पर reset all settings का option मिलेगा इसी option पर क्लिक करना है क्लिक करने से क्या होगा phone की फूरी setting reset हो जाएगी network settings भी reset हो जाएगी इससे आपका कुछ भी delete नहीं होगा जैसे की photo, video, contact number, कोई भी data delete नहीं होगा और जो भी problem रहेगी वो सब सही हो जाएगी तो इस option पर क्लिक करना है और अब lock screen का जो python या password रहेगा उसे डाल कर reset कर देना है इतना करने के बाद अब हम बैग आते हैं home screen पर और अब अपने phone को restart करना है कैसे restart करेंगे तो दिखे जो phone का power button है जिस button से mobile lag होती है इस button को कुछ second तक दबा कर रखना है तो यहाँ पर restart का option आएगा इस option पर क्लिक करना है और जैसे फिर से क्लिक कर देंगे तो phone अपने आप ही switch off ओकर switch on हो जाएगा इससे कुछ भी delete नहीं होगा और जो भी problem रहेगी उसे हो जाएगी फिर phone की setting में जो भी दिक्कत रहेगी वो सब सही हो जाएगी आप अपने phone को सही से यूच कर पाएगे तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू